हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ankit lecture two पर। तो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं कक्षा tenth NCERT math chapter number चार पॉइंट दो, जिसका नाम है द्विघात समीकरण, जिसके अंदर हमने अभी तक क्वेश्चन नंबर एक का सॉल्यूशन कर लिया है। आज के वीडियो लेक्चर के अंदर हम क्वेश्चन नंबर दो का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, क्वेश्चन नंबर दो का सॉल्यूशन वहाँ पे बोला गया है कि आपको समस्या हल करनी है। तो उनमें से फर्स्ट समस्या क्या है कि जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर पैंतालीस कंचे हैं, दोनों पाँच पाँच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। तो आरंभ में उनके पास कंचों की संख्या बतानी है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ईजी है, ध्यान से समझना। यदि आपने इस क्वेश्चन को समझ लिया ना, उसके बाद क्वेश्चन में कुछ नहीं बचता। तो देखिए क्वेश्चन में सबसे पहले यदि हमें जोन, देखो यदि हमें जोन की पता चल जाए कि जोन के पास कितने कंचे हैं तो जीवंती की भी निकाल सकते हैं। माना, देखिए माना जोन के पास, जोन के पास कंचों की संख्या कितनी है, कंचों की संख्या हमें पता नहीं है। एक बार बाद में तो हम निकाल लेंगे, लेकिन एक बार अब हमें पता नहीं है। तो माना कि एक्स है। अब देखो जोन के पास हमें पता चल गया एक्स है, तो जीवंती दोनों, देखो हमें दोनों की दी गई है, जोन और जीवंती दोनों के पास कितनी कंची है, पैंतालीस है। यदि एक के पास एक्स है तो दूसरे के पास कितनी होगी। मैं कहूँ कि आप दो बच्चे हैं, आप दो बच्चों के दस, आप आपके दो बच्चों को दस रुपये आपके पास, आपके पास एक के पास चार है तो दूसरे के पास कितना होगा, आप कहेंगे छः। कैसे पता चला, आपने दस में से चार घटाया। उसी प्रकार हम भी यही करेंगे। यहाँ पे मैंने कहा कि जोन के पास कंचों की संख्या एक्स मान ली, टोटल कितनी है पैंतालीस, तो जीवंती के पास कितनी होगी, जीवंती के पास, ठीक है आप लिख देना, जीवंती के पास कंचों की संख्या कितनी होगी, ये एक्स घटा देंगे पैंतालीस में तो पैंतालीस माइनस एक्स हो जाएगी। ठीक है गाइज, अब क्या कहता है कि वो पाँच पाँच कंचे खो देती हैं, अर्थात जो जोन है वो भी पाँच कंचा खो देता है और जो जीवंती है वो भी पाँच कंचे खो देती है। अर्थात मैं देखिए खोने के बाद आपको लिखना है, खोने के बाद, खोने के बाद जोन के पास कंचे, जोन के पास कितने कंचे रहेंगे। ठीक है, देखो खोएगा तो इसमें से पाँच कम होंगे, अर्थात उसके पास अक्स कंचे थे उसमें से पाँच उसने खो दिए। इसी प्रकार जीवंती के पास भी, ठीक है आपको पूरा लिखना है, जीवंती के पास, जीवंती ने भी पाँच कंचे खो दिए हैं, तो यही देखो पैंतालीस माइनस एक्स, इसमें से पाँच खो दिए तो ये भी घटा देंगे पाँच। देखो पैंतालीस में पाँच गया, चालीस बचा, तो चालीस माइनस एक्स कंचे किसके पास होंगे, जीवंती के पास होंगे। अब क्या कहता है, खो देने के पश्चात अब उनके पास कंचों की संख्या, जोन के पास तो ये आ गई कंचों की संख्या और जीवंती के पास ये आ गई। खो देने के पश्चात तो देखिए, अब क्वेश्चन वाला कहता है, इन दोनों का गुणनफल क्या है? आपके पास कितना है? 124 है। तो मेरे पास ये दो संख्या आ गई, यदि इनका गुणनफल करूँ तो किसके बराबर एक सौ चौबीस है? देखो, हमने कहीं भी क्वेश्चन को रटने की कोशिश की तो नहीं, हमने कहीं भी रटने की कोशिश नहीं की है। सबसे पहले हमें पता नहीं था जोन के पास एक्स कंचे थे, मैंने मान लिया। फिर जीवंती के पास हमें पता पता है टोटल में से इसके पास एक्स है तो हमने पैंतालीस में से एक्स घटा दिया। फिर जैसे जैसे क्वेश्चन ने बोला वैसा वैसा करता गया। ठीक है, आगे कहता है कि अब दोनों का गुणनफल देखो, एक्स माइनस फाइव और और चालीस माइनस एक्स का गुणनफल किसके बराबर होगा? क्वेश्चन वाला बोलता है 124 के बराबर। मैंने कुछ नहीं किया, जैसा जैसा क्वेश्चन बोल रहा है वैसा वैसा करता जा रहा हूँ। ठीक है, अब इसका गुण गुणा करते हैं। देखो एक्स का चालीस से गुणा किया चालीस एक्स, एक्स का माइनस एक्स से गुणा किया माइनस एक्स स्क्वेयर, माइनस पाँच का चालीस से किया दो सौ, और माइनस पाँच का माइनस एक्स से किया माइनस का माइनस माइनस प्लस होता है पाँच एक्स, बराबर का देखो चौबीस था, एक सौ चौबीस था, वो भी इधर लेके आते हैं तो माइनस का एक सौ चौबीस बराबर में जीरो। ठीक है, अब देखिए अब इसे हल करते हैं। देखो चालीस एक्स है और पाँच एक्स कितने एक्स हो गए पर देखो माइनस एक्स स्क्वेयर है वो पहले लिख लेता हूँ, चालीस और पाँच पैंतालीस एक्स, देखो पैंतालीस एक्स आ गया ना। अब देखो माइनस का कितना है दो सौ और माइनस का एक सौ चौबीस है, माइनस का दो सौ और माइनस का एक सौ चौबीस कितना होता है, माइनस का तीन सौ चौबीस बराबर में जीरो। यहाँ से देखिए यदि आप इसे और हल करना चाहते हैं तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लेना, यहाँ से माइनस कॉमन लेऊंगा तो ये प्लस हो जाएगा और ये देखो माइनस था मैंने माइनस कॉमन ले लिया तो यहाँ से देखिए ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का तीन सौ चौबीस हो जाएगा। ठीक है, और ये माइनस को मैं इधर भेजूँगा तो ये माइनस को जीरो से गुणा किया तो जीरो, तो मेरे पास ये इक्वेशन आ गई। ये क्या है, द्विघात इक्वेशन है। ठीक है, लेकिन हमें तो क्या ज्ञात करना है, हमें तो उनके पास आरंभ में कंचे क्या थे वो ज्ञात करना है। अब मेरे पास इक्वेशन आ गई, इन इस, इस इक्वेशन से मैं कंचों की संख्या ज्ञात कर सकता हूँ ना। तो चलिए कंचों की संख्या भी ज्ञात करता हूँ इस इक्वेशन से। बिल्कुल ईजी है। देखिए गाइज आपको रटने की जरूरत नहीं है, आपको हर एक चीज़ को समझते हुए चलना है ताकि आपका मेथड है वो इजी बन इजी बना रहे। तो देखिए अब इसके मूल ज्ञात करना है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने यही ज्ञात करना था, ज्ञात करना सीखा था कि हम उसके मूल कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए एक्स स्क्वायर माइनस पैंतालीस एक्स प्लस तीन सौ चौबीस है, इसका गुणांक क्या एक, तो देखिए इसका गुणांक क्या है एक, अर्थात इन दोनों का गुणा करके देखो इसका गुणांक कुछ नहीं है एक मान लेते हैं, और यहाँ क्या है तीन सौ चौबीस, अर्थात तो गुणा करें तो कितना आना चाहिए, तीन सौ चौबीस आना चाहिए। ठीक है, गुणा करें तो तीन सौ चौबीस आना चाहिए, और यहाँ पे जोड़ है, जोड़ करें तो कितना आना चाहिए, अर्थात प्लस करें तो कितना आना चाहिए, पैंतालीस आना चाहिए। ये हमने सीख लिया। यदि आपने पहले वाला वीडियो देखा है तो आपको यहाँ पर बिल्कुल ईजी होगा। ठीक है, आगे क्या कहता है, तो ऐसी संख्या बताओ जिसका गुणा करें तो तीन सौ चौबीस आए और जोड़ करें तो पैंतालीस आए। तो गाइस ऐसी कोई संख्या संख्या बताओ। तो देखिए छत्तीस निम्मा कितना है? छत्तीस नम, छत्तीस निम्मा कितना होता है फ्रेंड्स? छत्तीस को नौ से गुणा किया तीन सौ चौबीस आया, और छत्तीस को में से छत्तीस में नौ जोड़ा कितना आया? पैंतालीस आया। ठीक है गाइज, तो गाइज हमें ऐसी दो संख्या मिल गई है, छत्तीस निम्मा तीन सौ चौबीस होता है और छत्तीस में नौ जोड़ा तो पैंतालीस होता है। तो देखिए इसके साथ भी एक्स लगाऊंगा तो इसे भी एक्स लगा दो, इसे भी एक्स लगा दो, अर्थात पैंतालीस एक्स की जगह मैं ये लिख सकता हूँ ना, छत्तीस एक्स प्लस नौ एक्स लिख सकता हूँ ना। तो देखो लिख दो एक्स स्क्वेयर माइनस पैंतालीस एक्स है तो ये भी माइनस हो जाएगा, तो माइनस का छत्तीस एक्स माइनस का नौ एक्स और प्लस का तीन सौ चौबीस, ठीक है, बराबर में क्या है जीरो। अब ये आ गया मेरे पास। अब यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है वो कॉमन ले लो, ठीक है। यहाँ से मेरे पास कॉमन आया एक्स, तो यहाँ पे क्या बचा एक्स माइनस छत्तीस, ठीक है। और वापस यहाँ से माइनस कॉमन ले लूँ मैं और नौ भी कॉमन ले लूँ क्योंकि कॉमन आ रहा है, नौ कॉमन ले लिया और यहाँ पे क्या बचा एक्स माइनस छत्तीस निमा तीन सौ चौबीस होता है तो छत्तीस बचा, ठीक है। यहाँ से मेरे पास वापस इस इक्वेशन से कॉमन आ रहा है वो भी ले लो, एक्स माइनस छत्तीस वापस से कॉमन आ रहा है तो वो ले, वो भी ले लिया और यहाँ क्या बचा एक्स माइनस नाइन बराबर में जीरो। तो अब इसको भी जीरो, इसे भी किसके बराबर रख लो, जीरो के बराबर, इसे भी जीरो के बराबर रख लो, ठीक है। तो एक्स माइनस छत्तीस को जीरो के बराबर रखा तो ये माइनस का छत्तीस इधर, इधर जाएगा तो प्लस का छत्तीस, तो ठीक है। इसी प्रकार x का माइनस का नौ इधर जाएगा तो प्लस का नौ, x बराबर क्या आ गया नौ। मेरे पास x की दो वैल्यू आ गई, x बराबर नौ और x बराबर छत्तीस। अब दो वैल्यू आ गई, अब चाहे तो x की ये वैल्यू ले लेना, ले लेना चाहिए, x की छत्तीस ले लेना, ठीक है। मैं x की मान लो कि नौ वैल्यू ले लेता हूँ, तो x is equal to देखो मेरे पास क्वेश्चन क्या था, हमने माना था जोन के पास कितने कंचे थे, x है, तो अब मैं लिख दूंगा कि जोन के पास तो नौ कंचे हैं और जीवंती के पास पैंतालीस में से नौ घटा दो, पैंतालीस में से नौ घटाई कितना बचा, छत्तीस बचा, कितना बचा, छत्तीस बचा। अर्थात जीवंती के पास तो छत्तीस कंचे थे और जोन के पास नौ कंचे थे, या फिर आप छत्तीस भी ले सकते हैं, आपको तो ये आपको मूल निकाल के दिखाना है, ठीक है। ये था गाइस आपकी समस्या, पार्ट नंबर फर्स्ट था, बिल्कुल इजी है, कहीं भी रटने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप भी इसी तरह प्रत्येक क्वेश्चन को समझना चाहते हैं तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइज इसी प्रकार हम इसका पार्ट नंबर टू भी देखते हैं। तो गाइज इसी प्रकार इसका पार्ट नंबर टू भी अर्थात उसकी समस्या नंबर टू भी लेती हैं। समस्या नंबर टू क्या कहता है, एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है अर्थात बनाता है। प्रत्येक खिलौने का मूल्य पिचपन रुपये में है, तो में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से, देखिए घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर किसी एक दिन कुल निर्माण लागत सात सौ पचास सात सौ पचास थी तो दिन में एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहते हैं। ये पूछना चाहते हैं कि हमें एक, हमें उस एक दिन की निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो गाइज बिल्कुल इजी है, सेम पहले वाला है, हम इस प्रकार की क्वेश्चन बहुत कर चुके हैं, बिल्कुल इजी है। तो भी फिर भी मैं देखिए बताता हूँ। सबसे पहले हमको इस प्रकार इस क्वेश्चन में क्या मानना है, आपके पास भी बुक होगी, ठीक है, आपको ओपन करके रखना है इस बुक को, क्योंकि देखिए इतना बड़ा क्वेश्चन है, लिखूंगा टाइम लगेगा, इससे अच्छा आप अपनी बुक भी ओपन करके लिख लेना, ठीक है। तो माना कि सबसे पहले क्या माना कि उस दिन हमें पता नहीं है उस दिन उसने खिलौने बनाने वाले ने कितने खिलौने बनाए, हमें नहीं पता है। माना कि उसने कितने खिलौने बनाए, खिलौने बना खिलौनों की संख्या कितनी है, खिलौने की संख्या एक्स है। आपको पूरा लिखना है। माना उस दिन खिलौने बनाने खिलौने बनाने वाले ने एक्स खिलौने बनाए, ठीक है। आगे क्या कहता है, फिर कहता है इसलिए उस दिन प्रत्येक खिलौने की निर्माण लागत रुपये हमें पता नहीं था, ठीक है। तो देखिए उस दिन प्रत्येक खिलौने की निर्मित लाग, लागत कितनी आएगी वो भी लिख लेना कि प्रत्येक खिलौने की निर्माण में लागत, प्रत्येक खिलौने के निर्माण में लागत कितनी आएगी, आपको डायरेक्ट लिखना है, ठीक है, आपको पूरा लिखना है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है। कितनी आएगी टोटल, कितने हैं पिचपन, हमने एक्स मान लिया तो पिचपन माइनस एक्स प्रत्येक खिलौने की लागत होगी, ठीक है। फिर आगे क्या कहता है, पिचपन माइनस एक्स, आगे क्वेश्चन कहता है कि इन दोनों का गुणनफल किसके बराबर होगा, इन दोनों का इन दोनों का गुणनफल देखो एक्स इंटू पिचपन माइनस एक्स का गुणनफल 750 के बराबर होगा। ये कौन कहता है, ये क्वेश्चन वाला कहता है। तो इसको मल्टीप्लाई भी करते हैं, पिचपन को एक्स से मल्टीप्लाई किया पिचपन एक्स, माइनस है तो माइनस एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई किया एक्स स्क्वायर बराबर 750, ठीक है। ये माइनस का एक्स स्क्वायर इधर जाएगा तो प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है, और ये पिचपन एक्स भी इधर जाएगा तो माइनस का पिचपन एक्स और ये प्लस का 750, ठीक है। ये मेरे पास एक इक्वेशन आ गई है जिसके हमें मूल ज्ञात करना अच्छी तरह से आता है, क्योंकि हमने पहले वाले वीडियो लेक्चर के अंदर अच्छी तरह से समझ लिया है, ठीक है। तो आपको देखिए सबसे पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना जरूरी होता है। यदि आपने क्वेश्चन की लैंग्वेज को अच्छी तरह समझ लिया तो क्वेश्चन में कुछ नहीं रहता है, ठीक है। तो क्वेश्चन को सबसे पहले मानता हूँ कि थोड़ा क्वेश्चन अलग सा था, लेकिन फिर भी ईजी क्वेश्चन है। तो देखिए एक कुटीर उद्योग, वापस से बता देता हूँ, एक कुटीर एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है तथा बनाता है। प्रत्येक खिलौने का मूल्य पिचपन में से एक दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से, ये कहता है मुझे नहीं पता, माना कि एक्स है तो पिचपन में से घटाएंगे, ये कौन बोलता है, ये क्वेश्चन वाला बोलता है, ठीक है। तो पिचपन में से मैंने एक्स घटाया, फिर कहता है उनका गुणनफल किसके बराबर होगा, 750 के बराबर होगा। बस आपने ये इक्वेशन बना ली ना, बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं बचता।
अब आपको मूल ज्ञात करना अच्छी तरह से आता है, इनके मूल ज्ञात कर लेना। अक्स की आपके पास दो वैल्यू आ जाएगी, जो आपको अच्छी लगे वो अक्स की वैल्यू ले लेना और आपको खिलौनों की संख्या निकल के आ जाएगी और प्रत्येक खिलौनों की लागत मूल्य भी निकल कर आ जाएगी। ठीक है गाइज, वैसे ये क्वेश्चन ईजी है इसलिए मैं आपको आप पर छोड़ रहा हूँ और जो सबसे पहले एक्स की दोनों वैल्यू बताएगा उनका नाम अगले वीडियो लेक्चर के अंदर लिया जाएगा। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, ये चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर अर्थात चैप्टर नंबर 4.2 के क्वेश्चन नंबर 3 के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।